नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त अमित शर्मा और आप देख रहे हैं Mad mechanic garage. तो आज की वीडियो जो है एक खास स्विच के ऊपर होने वाली है, जिसके कारण जो है कई सारी प्रॉब्लम आती हैं और काफ़ी ज़्यादा ये परेशान करती है। कई बार जो होता है कि मैकेनिक जो है इस फॉल्ट को आइडेंटिफाई नहीं कर पाते हैं। आज उस बारे में बताऊंगा, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आज जिस स्विच के बारे में बात करना है वो है brake pedal switch. जब आप ब्रेक दबाते हैं और आपकी ब्रेक लाइट ऑन हो जाती है, वैसे इसके कई फॉल्ट आते हैं, वैसे चार पांच फॉल्ट लगभग हर ही सेंसर या हर स्विच के ऊपर आते हैं। इसकी वजह से क्या होता है कि जब इसमें फॉल्ट आता है तो ये क्या होता है कि एक तो अगर ये फॉल्ट आ रहा है तो कई बार आप इसको जो है आइडेंटिफाई नहीं कर पाते हैं, क्योंकि ना चेक इंजन लाइट आती है, कई बार check engine light, malfunction light कुछ भी नहीं आती है। लोग जो है वो परेशान रहते हैं कि कार का पिकअप माइलेज जो है बुरी तरह से डाउन हो गया है। तो एक्चुअली में आपका जो brake pedal switch है वो करता क्या, सबसे पहली चीज़ तो है कि जब आप ब्रेक दबाते हो तो आपकी बैक लाइट, जो ब्रेक वाली लाइट होती है वो ऑन हो जाती है। दूसरी चीज़ है कि जब आप ब्रेक पेडल पे पैर रखते हो और जब वो सिग्नल जो है कार के ईसीयू को जाता है तो कार का ईसीयू समझ जाता है कि आप ब्रेक दबा रहे हैं, तो वो क्या करता है कि इंजन और बहुत सारे कंपोनेंट्स जो होते हैं इलेक्ट्रॉनिकली जिनको पावर की ज़रूरत नहीं होती है ब्रेकिंग के समय, वो उनसे पावर खींच के आपके बल्ब वगैरह को दे देता है, जिससे कि यहाँ पर आपकी गाड़ी रुक जाती है। और ये जो है आपकी गाड़ी रोकने में भी एक तरह से सहायक होता है, क्योंकि इंजेक्टर के पल्स वगैरह जो है यहाँ पर डाउन हो जाते हैं जब आप ब्रेक दबाते हैं तो। अब इससे कितने तरह के फॉल्ट आते हैं, बेसिकली चार पांच फॉल्ट आते हैं। सबसे पहली चीज़ तो है कि अगर जनरली जो होता है कि माल फंक्शन की लाइट जो है वो आ जाती है अगर ये ख़राब होता है तो। दूसरी है कि आपकी गाड़ी का जो ब्रेक है, ब्रेक लाइट है वो ऑन रहने लगती है। आप गाड़ी जैसे स्टार्ट करोगे या स्विच ऑन करोगे तो वो ब्रेक लाइट जो बल्ब है वो ऑन हो जाएगा। फिर तीसरी है कि जब आप गाड़ी सत्तर अस्सी की स्पीड पे ले जाएंगे तो क्या होगा, सडनली जो है ब्रेक जो है आरपीएम डाउन हो जाएगा, क्योंकि क्या होता है कि कार के ईसीयू को सिग्नल जा रहा होता है कि आपका जो बल्ब है यानी ब्रेक पैडल वाला जो बल्ब है, जो बैक ब्रेक वाला बल्ब है वो ऑन है। होता है कि जब आपकी ब्रेक लाइट ऑलरेडी जल रही होती है तो वो उन चीज़ों से पावर खींचकर उधर की ओर दे देता है बैक लाइट की तरफ, जिससे क्या होता है कि कई बार आपके पल्स और फ्यूल जो मोटर होती है फ्यूल पंप की वोल्टेज कम कर देता है, जिससे क्या होता है कि प्रॉपर प्रेशर नहीं हो पाता और आरपीएम सडनली जो है डाउन हो जाता है और गाड़ी की स्पीड भी वहाँ पर बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। फिर आते हैं कि अगर आप नॉर्मली चालीस पचास की स्पीड पे भी अगर चल रहे हो तो गाड़ी जो है बहुत ज़्यादा मिसिंग करती है, बहुत ज़्यादा झटके मारती है, क्योंकि क्या होता है कि बल्ब जल रहे होते हैं और गाड़ी जो है कंफ्यूज रहती है कि इंजन को पावर देनी है, और जब भी आप एक्सीलेटर, एक्सीलेटर पेडल पे थोड़ा सा भी लोड दोगे तो गाड़ी जो है झटके मारना शुरू कर देगी वहाँ पर।
आपकी गाड़ी जो है आइडलिंग पे कोई इशू नहीं करेगी, लेकिन जब आप गाड़ी चलाओगे तब इस तरह की इशू जो है वहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। और लास्ट है कि अगर आपका brake pedal switch actually में जनरली ख़राब हो चुका है तो वहाँ पे आपको लाइट जो है वो आपको अपने ओडोमीटर में देखने को मिल जाएगी। लाइट जो है वो आपका आ जाएगा, जिसके कारण आपको ये पता चल जाएगा कि हाँ कोई दिक्कत है, तो स्कैन करने पे आपको ये पता चल जाएगा। अब आते हैं कि कुछ फॉल्ट ऐसे होते हैं जैसे कि चूहा घुस गया, फिर वायरिंग बहुत पुरानी हो गई, या फिर कट पिट जो हल्की सी लग जाती है। अगर आपकी brake pedal switch कहीं से भी अर्थ ले रहा है या फिर जो बैकलाइट का बल्ब है अगर वो लोकल है, कई बार क्या होता है कि बल्ब बुझे होते हैं, फ्यूज़ होते हैं, लेकिन उनके बीच में जो फिलामेंट है वो आपस में टच हो जाती है, जिससे क्या होता है कि जब आप ब्रेक पैडल पे पैर नहीं भी रखते हो तो भी जो है वहाँ पर आपको गाड़ी के झटका मारना, फिर पिकअप ड्रॉप, माइलेज कम होना, बहुत सारी प्रॉब्लम जो है वहाँ पे आपको देखने को मिलती है। तो अगर आपके brake pedal switch में अगर दिक्कत होगी तो इस तरह के फॉल्ट आपको देखने को मिलेंगे। तो अब जो है वायरिंग स्विच और सेंसर से रिलेटेड बहुत कम वीडियोस अब और रह गई हैं। तो अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है वायरिंग से रिलेटेड या सेंसर वगैरह से रिलेटेड, या फिर आपको लगता है कि मैं जनरली जो गाड़ियों पे वीडियोस बना रहा हूँ, मैं जो जनरली गाड़ियों पे जो नॉर्मल इंडिया में मिलती हैं उनके ऊपर जो सबसे ज़्यादा बिकती हैं उनके ऊपर वीडियोस बना रहा हूँ, और अगर आपको लगता है कि मुझे लग्जरी सेगमेंट के ऊपर भी थोड़ा सा कवर करना चाहिए और इंजन को कंपेयर करना चाहिए कि कैसे लग्जरी गाड़ियों का इंजन इतने ज़्यादा पावर प्रोड्यूस करता है, उनके बारे में भी बताऊं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो क्या होता है कि मैं जो आप इंजन यूज़ कर रहे हैं या फिर जो लग्जरी ब्रांड्स इंजन बनाते हैं उनमें कितना डिफरेंस है उनके बारे में भी बताऊंगा। तो अगर आपको इन सब चीज़ों के बारे में इंटरेस्ट है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो आज की वीडियो को बस यहीं ख़त्म करते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।